हापुर से हैं सुनीता जी स्वागत है आपका मैंना मायात्म मैम स्वागत है आपका हाजी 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 सबात करनी जी बात हो रही है जैहिन स्वागत है आपका हापुल वालो हाजी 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 नमस्ते जैहिन हाजी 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 नमस्ते जी आदा, बताईए क्या सवाल है, टीवी के आवाज नहीं, आप फॉन पर बात करें हमसे, हमारी आवाज आपको देर से पहुजती है, टीवी पर कि हागी मैडम जी मेरे जो है खुजली हो गया है हम खुजली है अगी यहां जीर कुजली में तो निकला है बहुत जागा बन जा गया है हावाज कमस्प्रव तीवी कहां पर होती है कुज़गी पिच्छा हो रही जी, कमर का निच्छा की बिल्कुल इससे मैं उच्छे देखिए, एक आता है, गौन चिलगोजा, याद रखें असली ने हैं, गौन चिलगोजा और एक चुटकी खा लें उसको, गौन चिलगोजे को, एक चम्मच अलसी का पॉडर के साथ एक चुटकी गौन चिलगोजा खा लें, एक चुटकी याद रखें, यह बहुत तेज होता है, और एक चम्मच अलसी के पॉडर में मिला कर खा लें, और यह खाने का सोड़ा, एक चुटकी, दो गिलास पानी में मिला कर, यह पानी बाद में पी लें, पूरे 24 गंटे में एक खुराक लें, आपको फाइदा होना मुम्किन है, हकीम साब एक दाने तो वो होते हैं, जो खुजली करते रहते हैं, और एक दाने जो यह बता रही हैं, जिन में पानी निकलता है, तो जो दाने पानी छोड़ते हैं, तो क्या उनके पानी छोड़ने से और भी दाने बनते है हाँ ये एक ऐसा ही रोग है कि वो फूटते हैं फिर दूसरे निकल आते हैं रुकते ही नहीं है और वहां पर अजीब सी खारिश और दासा हो जाता है ये एक फंगस की बीमारी है तो ये उसका जो मैंने बताया ये किसी भी तरहां का फंगस हो या ऐसे चाले निकलते हैं पैरो में हाथों में दाने निकलते हैं वो बहुत खुजली होती है खुजालो तो तूट जाते है फिर ठीक नहीं हो पते हैं दूसरे निकल आते हैं तो ये आपके खून की सफाई कर देता है और जब ठीक हो जाएं रोग दे और एक खुटकी बस काफी है अगर आप इस्तमाल करे असली दवाएं अगर जो भी मैं आपको बताऊं असली दवाएं लेंगे तो फाइदा मुमकिन है तो बिलकुल देखिए दरश को कोई भी बिमारी अगर आपको हो जाती है तो उसको छोटा ना समझें अगर आप किसी भी बिमारी को छोटा समझते हैं आपको लगता है कि ब माम जगे पहले आप ट्राय कर लीजे बहुत सारी ट्रेटमेंट आप फॉलो कर लीजे जब आप ठक जाए हार जाए जब आपको लगे कि आप तो कोई रास्ता बचा नहीं है तो आपके लिए द्वार खुड ले हैं सेहत और जिंदिगी प्रोग्राम के जहां पर आप लोग जब जुड़ते हैं तो वो विश्वास दुबारा से आपके अंदर बरकरार हो जाता है वो हिम्मत आपके अंदर दुबारा से आ जाती है कि अब हम बहतर हो सकते हैं अब हम ठीक हो सकते हैं मन में कोई भी सवाल है रोकसंबंध ही आप लोग लाइव हकीम सहाब से कर सकते है करके जो आपके सामने आपकी tv screens पे हैं विहार से हैं कंचन कुमार जी स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार सर मैं हमको ACIDITY का PROBLEM है ACIDITY की PROBLEM कब से है मैं हमें एक वर से है ACIDITY की PROBLEM आपकी उम्र कितनी है 49 साल, 39 यह जे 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 39, 38, 49, 40 ये रोग आने का की उम्र है यहां हमारा चार पांच रोग आते हैं जिसमें ACIDITY, कब्स बवासीर कॉलिस्टॉल हार्ट पाबलम कौन का गाड़ा होना ये सब रोग थाइराइड दिल का पाबलम डाइबटीज इस सब आने शुरू हो जाते हैं और इनमेसे एक रोग आता जरूर है हर इनसान को एक नस्खा मेरा है जो घर घर तक पहुँच रहा है और बड़ा फाइदा लोगों को है वो ये है के सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती ये च्छे चीज़ें मेती का दाना ले एक बार और बोलता हू सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती का दाना सौसो ग्राम लेके घर में पॉर्डर बनाके रखा करें और एक आता है नमक जैतून ये बड़े जो घर है और सब परिवार हैं उनमें तो रहता ही है अब एक चुटकी नमक जैतून लें ये एक ऐसा नमक है जो स्याद में अमकीन नहीं होता ये आप दो गिलास पानी में डालें इस पानी के साथ ये जो पॉडर छैचीजों का बनाया है ये खा कर ये पानी पीलें दो गिलास पानी जो नमक जैतून मिला हुआ पानी बस खाने से पहले ले ले में ले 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 दिन में एक बार या दो बार ये दस बारा रो को कंट्रॉल करता है एसिडिटी कब्स बावासी इंफेक्शन वरम सूजन लीवर की सूजन लीवर बढ़ जाता है लीवर बढ़ा हो गया लीवर हुनी बनाता है लीवर की सफाई किड्नी के लिए बहुत अच्छ हो दाने निकलते हैं मुहा से निकलते हैं यह 10-12 रोग में काम करता है आप इसे इस्तमाल कर सकते हैं दिली से हैं विरेंदर जी स्वागत है आपका आजी गुरु जी नमस्कार जैहिं स्वागत है विरेंदर जी गुरु जी मेरी पहले बात हुए थे आपको हाथ जोड़ के प यह फॉन ही नहीं मिलके दिया गुरुजी इतने फॉन मिला के रहे हो गुरुजी मैं थोड़ा यह छोड़ा च्छोटे सवाल है कुछ यह पूछाँ चारा हूं गुरुजी एक तो यह है कि नमक कौन सा अच्छा गुरुजी यह बेले वाला नमक अच्छा है काला नमक यह जप् पिस्वा नमक जो आता है यह अच्छा है एक यह यह है एफ एक मिता कुंसा अच्छा है गुड अच्छा है चीन अच्छी ऐ शक्क र अच्छा है शायर अच्छा हैों जिए वो काल बाल कने के तरीक पूछ था भी ड़ी कालई इ cringe मेरे बाल पतह नि कुछ उनकी एक ज्यादा है, मेरी चाह सुमा जी, तो उनका थोड़ा गर्भाश्य है, बहाराग, अन्मल वो बहार है थोड़ा, उसमें आप डॉक्टर को दिखाया है, वो कहरा है, इनकी उमर ज्यादा है, वो परेशन नहीं हो सकता, ठीक है, उसके लिए कुछ सुझाओ गुरुज जी पुड़ी हो, कुछ साहता करो गुरुजिस के लिए, ठीक है, जी, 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 तो मुझे शेर यादा जाता है, कौन सा चीज अच्छी है, कौन सा काम अच्छा है, कौन सा नाम अच्छा है, जील अच्छा है, कमल अच्छा है, कजाम अच्छा है, तेरी आखों क लिए कौन सा नाम अच्छा है। अच्छा दीए, मीठे में गुड़ बहुत बेहतर है। लेकिन इसकी अगर पसंद आए, इसका स्वाद। तेलों में, हिंदुस्तान में तेल जो है, वो राई का तेल बहुत अच्छा है। और क्या पूछाए इन्होंने? बाल-काला करने का तरीका। बहुत आसान तरीका है। यह जो मैंने नुस्का बताया था, इसको लोहे की परात में। या लोहे का कच्छे लोहे का होना चाहिए। जैसे तबा होता है ना उसमें भीगोल है, वो नुस्का तो आपको पताई है, ये शिका काई, रीठा, आउला, चोटी हड, चार चीज़ों को पॉडर बना लें और इसमें भीगोल हैं, इसमें महंदी भी डाल सकते हैं, असली महंदी, और चाय की पत्ती थोड़ी मिला दे हैं और ये लोहे से रियक्ट करता है, और लोहे की कालक इसमें आ जाती है, फिर आप अपने बालों में लगाएं, भीगोकर रख दें, ज्यादा पानी ने डालें, डाई काड़ी सी रहें और वो अपने बालों में लगाकर ऐसे हर सब जगा अंदर अंदर करके, ऐसे करके, और छोड़ दें दो गंटे बाद आप, नहालें, ये औरिजनल डाई होती है, इसमें शैम्पू भी होता है, जो रीठा है शैम्पू है, जाग भी बनते हैं, और बालों पर एक ऐसी अलग टाइप की चमक आती है, पता नहीं कुछ गलती होगी होगी आप से, इस वज़े से अधिके नमक तो नमक है, और नमक और नमक याद में बड़ा फर्क है, काला नमक भी बहुत अच्छा है, अगर वो रहती है आपको, बदहजमी, खटी ड़कार ये वगएरा तो काला नमक यूज करें, और फिर डले वाला नमक हमने मुद्द तो यूज किया, फिर ये अबार करने लगे लोग तो, पिसा पसाय नमक, इसका नमक और उसका नमक और आयडीन यूख नमक, आयडीन लोगों के लिए जरूरी है, लेकिन आयडीन भी ज्यादा हो जाए तो नुकसान देता है, हड़ियों को, तो वैसे सादा नमक मैं बहुत पसंद करता हूँ, आयड और अपनी साद से महबत करने हाले लोग यकिना बहुत अच्छे होते होंगे, ये आता है, गौन चिलगोजा, गौन चिलगोजा, बस एक चुटकी, उन्हें खिलादिया करें, शहदम मिला के दे दें, अगर शुगर नहीं है, या किसी और चीज़ में, आईसी खालें, गौ एक चुटकी, सोडा खाने का, दो गिलास पानी मिला कर, ये पानी पिला दिया करें, चौबिस घंटे बस एक बार, तो ना तो आप्रेशन करा सकते हैं, इस उमर में ना कुछ, इस से उनको फाइदा होना मुम्किन है, अगले कॉलर है हमारे साथ, स्वागत है आपका, अगले का, दिलिब जी बताईए, सवाल करिये सर, अगले के लिए इसका कोई हिलाज है, बीपी बढ़ती है, जी, जी, क्या उमर है आपकी कब से बढ़ती है, किटनी बढ़ती है, लगम में साल बढ़ती है, जी जी, के अच्छा देखे बी-पी की दवा खाते रहें और उसके साथ मैं एक नस्खा बताता हूँ अगर आपने च्छे-साथ महीने लिया तो फिर आपकी को मुकमल फाइदा मुम्किन है लेकिन वो दवा छोड़े लें और वैसे तो आप कोई दिन्दगी बद दवा खानी पड़े लेकिन अगर आप ये नस्खा साथ में लें उसके तो ये भी छुट जाना चाहिए और वो भी छुट जाना चाहिए लेकिन च्छे-साथ महीने लगाता है एक आता है कलोंजी का सिर्का लेकिन असली लेना है नकली लेंगे कोई भी नस्खा जो मैं बताता हूँ फिर स्पून कहते हैं वो दो गिलास पानी में मिला ले या एक गिलास में मिला ले चोटे चाहिए के चमच से कलोंजी का सिर्का और एक चुटकी उसमें खाने का सोड़ा डाल दे हैं और ये रोजाना रात को एक बार पीलिया करें आपको थोड़ा सा भी पी है तो एक ही बार आप को दीरे दीरे या आपकी तीन चार फायदे करता है कोलिस्टाल जरूरत के मताबक कर देता है ब्रैट प्रेशर के इतना होना चाहिए इतना लाता है ब्रॉकिज को खोलता है चर्वी को कम करता है फालिज होने से रूपता है डायप्टीज होने से रूपता है डायप्टीज को कंट्रॉल भी करता है पेट को भी बहुत अच्छा रखता है लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं